नमस्कार दोस्तों, इस साल के अंत में छत्तीसगढ़ में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस और बीजेपी ने चुनावी तैयारियां शुरू कर दी हैं। कर्नाटक विधानसभा चुनाव जीतने के बाद कांग्रेस जोश में है, वहीं बीजेपी कर्नाटक में मिली हार के बाद सबक ले रही है। छत्तीसगढ़ में बीजेपी अपने पुराने नेता और कार्यकर्ताओं को मनाने की तैयारी कर रहे हैं, जो काफी लंबे समय से पार्टी में हो रही अनदेखी से नाराज चल रहे हैं। 30 मई को बीजेपी बड़े स्तर पर एक जश्न मनाने की तैयारी कर रही है। ये जश्न नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री के रूप में 9 साल पूरे होने को लेकर मनाया जाएगा। छत्तीसगढ़ में बीजेपी कई कार्यक्रम आयोजित करने वाली है। ये कार्यक्रम पूरे एक महीने तक चलेगा। बीजेपी के पदाधिकारी छत्तीसगढ़ के सभी विधानसभाओं में पार्टी के रूठे नेताओं और कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, उनके घर खाना भी खाएंगे। साथ ही पार्टी पदाधिकारी मतदाताओं से भी मुलाकात करेंगे। मतदाताओं से उनके घर में मिलकर पार्टी के लोग केंद्र में चलाई जा रही मोदी सरकार की योजनाओं को बताएंगे। साथ ही मौजूदा भूपेश सरकार की खामियों को भी पार्टी नेता जनता को बताएंगे। इस दौरान मिस्ड कॉल अभियान भी चलाया जाएगा। बीजेपी द्वारा 30 मई से शुरू होने वाला जन जागरूक कार्यक्रम 30 जून तक चलेगा। 21 जून यानी योग दिवस के अवसर पर भी पार्टी बड़े स्तर पर जागरूक अभियान चलाएगी। बूथ स्तर पर लोगों को योग के बारे में बताया जाएगा। 23 जून को डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि होती है। इस अवसर पर पीएम मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बूथ स्तर पर कार्यकर्ताओं और नेताओं से बातचीत करेंगे। इसके साथ ही 25 जून को बीजेपी अलग तरह से जनता से मुलाकात करेगी, उनके बीच में जाएगी। इंदिरा गांधी सरकार में देश में 25 जून को आपातकाल लगाया गया था। बीजेपी इस मुद्दे को भुनाने में जुटी हुई है। कांग्रेस ने किस तरह लोकतंत्र को नष्ट किया, इसको लेकर एक डॉक्यूमेंट्री बीजेपी लोगों को बूथ स्तर पर दिखाएगी। दोस्तों, बीजेपी का ये प्लान सुनकर आप सबको क्या लगता है, उनका ये प्लान कामयाब हो पाएगा? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।